Welcome friends, crazy analysis में आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। आज हम संविधान सभा के प्रमुख समितियां और उनके अध्यक्ष कौन है ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। विश्वास दिलाते हैं कि आपको लास्ट तक वीडियो देखेंगे, सभी समितियां और सभी अध्यक्ष याद हो जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष थे। अब राजेंद्र प्रसाद देश के पहले राष्ट्रपति थे और जो पहला होता है वही तो संचालन कर सकता है। अब घर का भी संचालन जो घर का पहला सबसे बड़ा सदस्य होता है वही करता है ना। तो ऐसे ट्रिक याद रखिएगा कि जो पहला था वो संचालन किया, मीन्स राजेंद्र प्रसाद संचालन समिति के अध्यक्ष थे। संघ संविधान समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे। अब संघ मीन्स होता है केंद्र, और केंद्र में पहली दफा प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू वहाँ के अध्यक्ष हो गए। तो संघ संविधान समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब आता है संघ शक्ति समिति, पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके भी अध्यक्ष थे, क्योंकि संघ, जहां भी संघ की बात होगी आप समझिएगा संघ में पहली दफा पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने थे संघ के। तो संघ में जो भी आएगा वहां पंडित जवाहरलाल नेहरू उसके अध्यक्ष होंगे। तो संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष भी पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। अब आप जानते हैं सभी प्रांतों को एकजुट करने के लिए, देशी रियासतों को एकजुट करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बहुत सारा वर्क किया और सभी देशी रियासतों को एक में मिलाने का प्रयास किया और भारत का अखंड भारत का रचना करने का प्रयास किया और किया भी। तो प्रांत, सभी प्रांतों को मिलाते थे, तो प्रांत से समझिएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष हैं। प्रारूपी समिति और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। अब प्रारूपी से समझिएगा संविधान का प्रारूप, संविधान का प्रारूप कौन निर्धारित कर रहा था? अंबेडकर जी। तो प्रारूपी समिति के अध्यक्ष भी तो भीमराव अंबेडकर जी ही होंगे। और प्रारूप का मतलब होता है टाइप करना। अब ऐसे ट्रिक समझिए कि संविधान लिख रहे थे तो कुछ टाइप कर रहे थे, तो टाइप मीन्स प्रारूपी समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति, मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति। तो जो मौलिक अधिकार जो प्रांतों में घूमेगा तो वही तो जान पाएगा कि किसको कौन सा मौलिक अधिकार की आवश्यकता है और कौन कहाँ पे अल्पसंख्यकों की संख्या ज़्यादा है, कहाँ बहुसंख्यक हैं। तो कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। तो उन्हीं को ये अध्यक्ष बना दिया गया मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति का। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। अगला है राष्ट्र ध्वज संबंधी तदर्थ समिति। अब राष्ट्र ध्वज, अब बताइए जो देश का पहला नागरिक होगा वही तो राष्ट्रीय ध्वज फहराएगा।
तो ऐसे समझिएगा, राजेंद्र प्रसाद जी देश के पहले राष्ट्रपति थे, इसलिए राष्ट्र ध्वज संबंधित तदर्थ समिति का अध्यक्ष इनको बनाया गया। वैसे दोस्तों ये रियलिटी नहीं है, बट आपको मेमोरी में हमेशा के लिए परमानेंट फिक्स हो जाएगा। अब देखिए, मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक संबंधित परामर्श समिति को दो उप समितियों में विभाजित कर दिया गया। पहली जो उप समिति थी मौलिक अधिकार उप समिति, तो मौलिक अधिकार उप समिति का अध्यक्ष बनाया गया जेपी कृपलानी। अब मौलिक अधिकार है और इनके नाम में है कृपलानी, तो मौलिक अधिकार कृपा से कृपलानी के मिला, कृपलानी के कृपा से मौलिक अधिकार मिला, नहीं तो अंग्रेजों के शासनकाल में तो चैन से जीने की भी अधिकार नहीं थी। तो मौलिक अधिकार किसकी कृपा से मिला? कृपलानी की कृपा से मिला। ऐसे याद रखेंगे। अल्पसंख्यक उप समिति, दूसरी उप समिति थी अल्पसंख्यक उप समिति, इसके अध्यक्ष थे H C Mukherjee. H C Mukherjee. Mukherjee से समझिएगा मुख्य रूप से अर्जी लगाने वाले। अब जो अल्प अल्पसंख्यक हैं उनकी समिति का अध्यक्ष बनना, अल्पसंख्यकों का लीडर बनना है तो समझिएगा, तो जो मुख्य रूप से अर्जी लगा सकता है उसी को तो बनाया जाएगा, क्योंकि अल्पसंख्यकों की संख्या कम है, वो अर्जी कैसे लगाएंगे। तो मुखर्जी जी को बना दिया गया। तो अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी। विश्वास है दोस्तों आप लोगों को ट्रिक अच्छा लगा होगा। ट्रिक अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।